आज जम्मू कश्मीर में भारत की बेटियों का एक बहुत बड़ा अपमान हुआ है और देश की गरिमा को बहुत ठेस पहुची है अब ये तस्वीर देखिए ये भारत सरकार के बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के लिए बनाया गया एक पोस्टर है इस पोस्टर में आपको जम्मू कश्मीर के मुख्यमंतरी महबूबा मुफ्ती के अलावा पूरू प्रधान मंतरी इंदिरा गांधी, भारत रत्न लता मंगेशकर, टेनिस खिलाडी, सानिया मिर्जा, एस्टोनौट कलपना चावला और सेंट मदर टेरेसा की तस्वीर दिखा ये वो पोस्टर है, लेकिन इसी पोस्टर में एक ऐसी महिला को भी जगा दे दी गई है, उसकी तस्वीर भी लगाई गई है, जिसका मकसद है भारत की बरबादी, आतंकवादी हाफिस सईद का नाम तो आपने सुनाई होगा, हाफिस सईद इस महिला को अपनी बहन मानता है और दोनों के बीच बाकाईदा फोन पर लंबी बाच्चीत होती रहती है, ये महिला भारत की जमीन पर खड़े होकर ना सिर्फ पाकिस्तान का जंडा लेराती है, बलकि भारत की सेना के बारे में आपत्ती जनक बातें कहती है, और पत्थर बाजों की फौज को उकसाने का का करती है इस महिला का नाम है आसिया अंदराबी जो एक अलगावादी नेता है और दुख्तरान ए मिल्लत के नाम से जम्मु कश्मीर में अपना संगठन चलाती है इस महिला का एक मात्र मकसद है कश्मीर में इसलामिक कानून को लागू करना और 24 घंटे पाकिस्तान के भक्ती मे दूबे रहना भारत विरोधी गतिविदियों के वज़े से आसिया अंदराबी अप्रेल 2017 से ही जेल में है उसके खिलाफ कई गंभीर मामले दर्ज हैं लेकिन आज जिस बात पर सबसे ज़्यादा है वो ये है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के नेक इरादों वाले पो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ नहीं बलकि आतंकवादी बनो और आतंकवादी बनाओ जैसी सोच का पुचार कर रही है आज जी नियूस पर ये खबर दिखाए जाने के बाद इस मामले की जाच शुरू हो गई है और अनतनाग के एडिशनल डेपुटी कमिशनर ने बाल करती कम और मौन समर्थन ज्यादा दिखाई देता है आपको याद होगा आतंकवादी बुरहनवादी की मौत के बाद कैसे उसे घाती का पोस्टर बॉई बनाने की कोशिश की गई थी कैसे उसे हीरो बनाकर प्रोजेक्ट किया गया था ऐसा लगता है कि आसिया अंदरावी क के मामले में भी बिलकुल वैसा ही हो रहा है कई लोग तो ये भी कह रहे हैं कि राज्य सरकार कुछ और नहीं बलकि तुष्टी करण की राजनीती कर रही है जमु कश्मीर में पीडी पी और बीजे पी के गड़वंदन की सरकार है इसलिए मामला और भी गंभीर हो जाता है क दोनों ही पार्टियां इस जिम्मदारी से बच नहीं सकती पाकिस्तान ही है पाकिस्तान हमारा है यह वो है जिसका दिल पाकिस्तान के लिए दबगता है तो पाकिस्तान का हम हिस्सा बनते हैं, हमारे दिल पाकिस्तान के साथ धड़कते हैं, हम नैटरल हिस्सा पाकिस्तान के हैं, और पाकिस्तान के पर्जम नहरा हैं हासी साब हमारे ले एक मॉरल सपोर्ट की हैसित रखते हैं, इस मॉरली सपोर्टिंग अस यह वो है जिसे आतंकュादी हाफिज साइद अपनी मुबोली बहन बुलाता है और उससे फोन पर बाते करता है मिरी बहन आस्या hoje ने पंदरा मिलें तक रो कर मुझे फोन पर कहा कि मेरे भाईयों तुम कहा हो तो मैं अपनी पेन आसिया से कह रहा हूँ मेरी पेन हमारे है ये वो है जो भारत की जमीन पर खड़े होकर पाकिस्तान का जंडा लहराती है और ये वही आसिया अंदरा भी है जो भारत के टुकड़े टुकड़े करना चाहती है और इसके लिए पाकिस्तान की मीडिया भी उसे किसी हीरो की तरह प्रोजेक्ट करती है क्या सूर्टेहाल है और कश्मीर के नौजवान जो है भारती गोलिया सीने पे खाकर भी पाकिस्तान का पर्चम लहरा रहे हैं आपकी पाकिस्तान से सुथ क्या तौपवात हैं सवाल ये कि जब पूरा देश आस्यान रावी के चरत्र से भली भाती वाकिफ है तो फिर बेटी बचाओ बेटी पड़ाओ जैसे पवित्र सोच रखने वाली मुहिम में उसे घाटी के रोल मॉडिल की तरह पेश क्यों किया गया पहले ही बना के रखा था हमने ये बैनर तो इसमें आईस्या इंद्रावी का भी है ये मज़बी तूर मज़बी के वज़े से ये मज़ब जानता है ये तो आईस्यास का है बेटी बचाओ बेटी पड़ा के तरीके से बागे कुछ नहीं है हाँ ये मामला हमारे द्धान में आया और इमीचेट इस जो ऑफिशल है उसके अच्छन हुआ है उसके ओपर जो भी जो है कानूनी कारवाई होगी सकती से निटा जाएगा क्योंकि ये जो लोग हैं विदा के बहाने बाजी कर रही है जी मैंने ड्राइबर को कहा था मैंने उसको कहा था उसने चाप दिया तो लेकिन अफसर की जमेबारी तो है कि जो एंटी नेशनल हैं जो बिलकुल सेपरेटिसम को लगाबाद को और पाकिसानी लोग हैं उनकी अगर फोटो आएगी तो फिर तो गल्दा लेकर बड़ी सकती से उससे निटा जा रहा है जिन सेपरेटिस लीडर्स के खिलाफ काम होना चाहिए वहाँ सरकार को इसके बारे में स्ट्रॉंग ही बात करना चाहिए और इस प्रकार का अगर सेपरेटिस लीडर्स को गलोरिफाई किया जा रहा है तो भरतिय जनता पार्टी वहाँ सरकार में क्या करें उनको जवाब द न चाहिए इस बात का जमू कश्मीर में लगातार भारती जनता पारटी कह रही के आतंकवाद से लड़ना है उससे पहले सरकार बनाने से पीडीपी को अटल बिहारी बाजपई से लेके रसस के लोगों ने मुफ्ती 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 साईद से लेकर महबूबा मुफ्ती को कहा कि ये संड़क्षक हैं आतंकवादियों के समर्थक हैं आज उसी पीडीपी के साथ बारती जनिता पार्टी सरकार बनाई हैं महबूबा मुफ्ती मुख्यमंत्री हैं जब मुख्यमंत्री ही जो आतंकवाद का सपोर्ट करती रही हूं वह राज्यकी भाजपा की पोस्टर बन गई हो तो किसी और का पोस्टर में पढ़चा छप ज ले हैं जो वहां से फंडिंग पाते हैं दोसी तब अगर सेपरेस्ट डीडर जिसके पर आरोप इस तरीके के हैं उसकी फोटो पोस्टर पर चापी जाएगी तो क्या संदेश दिया जा रहा है मैं समस्तों मुझे लग रहा है जम्मो सरकार की जम्मो कश्वीर की जो सरकार उ उसकी विल पावर है नहीं ये भूल है और उस पर कारवाई भी हुई है आशिया अंदरावी कहीं से भी वहां आतंक की ही प्रतिक हैं लोगों को भड़काने की प्रतिक हैं उसके उस पर कारवाई हुई है ये कोई मानविय गलती नहीं हो सकती कि दुनिया भर में भारत का नाम रौशन करने वाली बेटियों की तस्वीरों के साथ एक पाकिस्तान परस्त महिला का महिमा मंदन किया जाए क्योंकि जिस वक्त ये तस्वीर भारत की गरिमा को ठेस पहुंचा रही थी उस वक्त उसी इस्थान पर जम्हु कश्मी के राज्यमंत्वी जहूर मलिक सहित कई दूसरे नेता मौजूग थे सवाल ये कि क्या किसी की इस तस्वीर पर नजर नहीं गई और अगर गई तो क्या सब ने उसे नजर अंदास कर दिया और इसी बात में देश के अलग-अलग हिस्थों में मौजूद लोगों का खूद खौला डाला है ये कोई साजिश नहीं है जान बूज कर किया गया है और ये होता रहता है किश्मीर में तो होता ही रहता है लेकिन उसके लिए सिर्फ एक बंदा है नोंने सिस्वेंड किया है उस चोटे मोटे बंदे का हाथ तोड़ी है इसमें बहुत आगे तक गेम हुई है जो महिला कश्मीर में इसलामिक कानून लागू करने और पाकिस्तान की पैरवी करने के लिए बतनाम है क्या उसे इस प्रकार की शोहरत दे कर तुष्टी करन का एजेंडा नहीं चलाया जा रहा इस आस्या अंध्रावी का चित बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के बैनर के उपर आना बहुत ही शरमसार करने वाली घटना है निंदा कड़ी निंदा करते हैं लेकिन एक साजिश के तहट ये किया गया है ये अचानक नहीं हुआ है या कोई human error नहीं है ये साजिश के तहट किया गया है सरकारी तंत्र में आज भी कश्मीर घटी में बहुत सारे ऐसे सरकारी अधिकारी हैं जिनका दिल पाकिस्तान के लिए धड़कता है जो पाकिस्तान के साथ मिले हुए है और साजिश के तहर आसिया अंद्राभी का चित्र बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के बैनर के उपर लगाया गया है जिसको भारतिये जन्तापार्टी स्विकार नहीं करती जब भी कोई सरकारी फंक्शन के लिए बैनर या पोस्टर बनते हैं होते हैं उनकी प्रूफ रीडियू होती है तो मुझे नहीं लगता यह एक एरर था यहां गलती थी किसी छोटे आफसर के लेवल पे यह एक सोची समझी साज़िश है हमारे देश में जाच तो हर मामले की होती है और इस मामले की जाच के भी आदेश दे दिये का है लेकिन क्या किसी के पास इस सवाल का जवाब है कि बुरहान वानी के बाद आसिया अंद्रावी को घाटी का रोल मॉडल बता कर क्या संदेश देने की कोशिश की जा रही है ये बात किसी से च्छी भी नहीं कि आसिया अंध्रावी के ना केवल हाफिस जईीद जैसे आतंकियों से रिष्टे हैं बलकि पाकिस्तान के पूर प्रधान मंत्री नवाज शरीफ भी खुल कर उसकी तारीफ करते नहीं धखते प्रधान मंत्री रहते हुए नवाज शरीफ आसिया अंध्रावी को पत्र लिखकर कश्मीन और पाकिस्तान का एजंडा चलाने के लिए उसकी तारीफ भी कर चुके हैं कुल में लाकर सौबातों की एक बात ये कि आसिया अंध्रावी को घाटी का हीरो बनाने के पीछे कोई ना कोई मकसद जरूर है और इसके कसूरवाज सिर्फ पोस्टर चापने वाला नहीं बलकि राज्य सरकार भी है इसलिए आज देश ये सवाल पूछ रहा है कि अलगाववादी सोच रखने वालों के प्रती ऐसी भक्ती क्यों जम्मू से राज्यू गेंडी के साथ खालेज रुसें जी मीडिया श्री नगर एक अच्छा रोल मॉडल ढूडने के लिए अच्छी नियत का होना बहुत जरूरी है लेकिन अफसोस की बात है कि कश्मीर घाटी की बेटियों को प्रेड़ना देने के लिए राज्य सरकार को आसिया अंद्राबी जैसी महिला ही मिली अगर उन्होंने थोड़ी सी महनत कर ली होती तो आज उन्हें शर्मिंदा नहीं होना पड़ता जो महनत राज्य की सरकार को करनी चाहिए थी वो महनत आज हमने उनके लिए की है राज्य सरकार चाहती तो कश्मीर की बेटियों के लिए 16 साल की जायरा वसीम का उधारन रख सकती थी जिन्होंने अपने सपनों को धर्म से उपर रखा और आज हिंदी फिल्म इंडस्री की सीक्रेट सुपरस्टार बन चुकी है कश्मीरी छात्रों को अपने सपने साकार करने के लिए 21 वर्ष की आईशा अजीज का भी उधारन दिया जा सकता था आईशा ने 16 वर्ष की उमर में बॉंबे फ्लाइंग कलब से अपना स्टूडन पाइलिट लाइसेंस हासिल किया था और कश्मीर की हर बेटी को ये जान कर बहुत अच्छा लगेगा कि 21 वर्ष की उमर में आईशा मिक 29 फाइटर जट उड़ाने वाली भारत की सबसे युवा महिला पाइलिट बनने वाली है इसके अलावा तजामुल इसलाम भी कश्मीर की बेटियों के लिए एक रोल मॉडल बन सकती थी जिन्होंने आठ वर्ष की छोटी सी उमर में वर्ल्ड किक बॉक्सिंग चेंपेंशिप का गोल्ड मेडल जीत कर भारत का नाम रौशन किया था डॉक्टर रुवेदा सलाम भी एक ऐसी ही कश्मीरी बेटी हैं जिन्होंने अपने राज्य का नाम रौशन किया डॉक्टर सलाम वर्ष 2013 में यूपीएसी की कठिन परिक्षा को पार करने वाली पहली कश्मीरी महिला बन गई थी अगर राज्य सरकार चाहती तो वो कश्मीरी की बेटियों को रुखसाना कौसर के बारे में भी बता सकती थी जिन्होंने साल 2009 में अकेले अपने दम पर लशकर तयबा के एक आतंकुआदी से एके 47 चीन कर उसे मार डाला था और बाद में उन्होंने ये इच्छा भी जाहिर की थी कि वो सेकेरिटी फोर्से जोइन करके कश्मीर घाटी से आतंकुआद का अंत करना चाहती है आसिया अंदराबी जैसे लोग खुद को कश्मीर का हमदर्द बताते हैं लेकिन सच ये है कि ऐसे लोग कभी भी देश के सगे नहीं हो सकते इसलिए हमें लगता है कि अगर रोल मॉडल ढूने ही है तो फिर नियत भी पहले साफ होनी चाहिए हम जानते हैं कि ये ख़बर दिखाने के बाद भारत के कथित धर्म निर्पेक्ष लोग हमसे बहुत नाराज हो जाएंगे उन्हें हम पर बहुत गुस्सा आएगा लेकिन कोई बात नहीं कई बार कड़वे सत्ते बोलना बहुत जरूरी हो जाता है और आज हमने वही किया